हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बिना कर्सर के ब्लैक स्क्रीन आ रहा है विंडो 11 में, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। यदि आपके केस में इस तरह का एरर आता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले बायोस आपको ओपन कर लेना है, चाहे लैपटॉप हो या पीसी हो, उसके अंदर आपको बायोस ओपन कर लेना है। आपको क्या करना है, आपको अपने हिसाब से बायोस ओपन कर लेना है। बायोस ओपन करने के लिए अलग अलग मैन्युफैक्चर के हिसाब से अलग अलग की होता है बायोस ओपन करने के लिए, तो आप अपने हिसाब से चेक कर लीजिएगा आपके केस में कौन सा की प्रेस करने से बायोस ओपन होता है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको चेक कर लेना है आपके केस में यहाँ पे डेट एंड टाइम सही है या नहीं है। यदि मान लीजिए आपके केस में यहाँ पे डेट एंड टाइम सही नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डेट एंड टाइम आपको सही कर लेना है। यहाँ पे आप डेट एंड टाइम सही कर लीजिएगा, यानी तो आपके केस में मदरबोर्ड होगा तो मदरबोर्ड में एक बायोस बैटरी होता है, उसको आप चेंज कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपके केस में भी सही हो जाएगा। यदि आपका डेट एंड टाइम डिस्टर्ब हो जाता है तो इस चीज का भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बूट के अंदर आना है। बूट के अंदर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सी एम दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देख लीजिएगा ये इनेबल है या नहीं, इसको आप इनेबल कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा बूट डिवाइस कंट्रोलर के अंदर यहाँ पे यूएफआई यानी तो लिगेसी दोनों होना चाहिए। यदि सिर्फ लिगेसी लिगेसी होगा तो नहीं आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे यूएफआई या लिगेसी सेलेक्ट कर लीजिएगा, यानी तो आप यूएफआई सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, केवल लिगेसी सेलेक्ट होना नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये चीज ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ से आप बैक आ जाइएगा। अब आप यहाँ पे भी चेक कर सकते हैं आपके केस में यहाँ पे सिक्योर बूट के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में क्या सेलेक्टेड है। यहाँ पे विंडो यूएफआई मोड सेलेक्ट होना चाहिए, तो यहाँ पे आप इस चीज को देख लीजिएगा। यदि आपके केस में यहाँ पे कोई चेंजेस होगा तो आपको यहाँ पे सही कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे F10 दबाकर यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद ये रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मान लीजिए अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आपको क्या करना है, ये अभी जो मैं दूसरा मेथड बताने वाला हूँ उस मेथड से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जब आप विंडो 11 स्टार्ट करते होंगे तो उस टाइम पे आपको स्क्रीन पे एक एरर आता होगा, प्रिपेयरिंग ऑटोमेटिक रिपेयर, वहां पे इस तरह से लिखा हुआ आता होगा। यदि वो विंडो आ जाता है और ऑटोमेटिक एडवांस मोड ओपन हो जाता है तो एडवांस मोड में जाना है, यानी तो उस तरह से स्टार्ट नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, कोई भी बूटेबल पेन ड्राइव यानी विंडो 11 का बूटेबल पेन ड्राइव बना लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी यूएसबी पोर्ट में आप उस बूटेबल पेन ड्राइव को कनेक्ट कर दीजिएगा। कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, बूट मेनू ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे पेन ड्राइव डिटेक्ट हो जाएगा, जो भी बूटेबल पेन ड्राइव होगा। तो आपको क्या करना है, उस बूटेबल पेन ड्राइव को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको दो पेन ड्राइव दिखेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे UEFI ये वाला आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से पेन ड्राइव से बूट होना शुरू हो जाएगा।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रिपेयर योर कंप्यूटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से एडवांस मोड में आ जाएगा। यानी तो आपके केस में बिना कर्सर का ब्लैक स्क्रीन आता होगा, यानी तो स्टार्टअप से रिलेटेड कोई भी इश्यू होगा तो इस तरह से आपको एडवांस ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडवांस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा स्टार्टअप रिपेयर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से डायग्नोस्टिक योर पीसी होना शुरू हो जाएगा और जो भी स्टार्टअप का प्रॉब्लम होगा वो ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कंप्लीट होने तक आपको वेट करना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। यदि रिपेयर नहीं होगा तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा startup repair, startup repair could not repair your PC, इस तरह का मैसेज आता है। तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको एडवांस ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा एडवांस ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टार्टअप सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा रीस्टार्ट करने के लिए, तो आपको क्या करना है, रीस्टार्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ऑटोमेटिक ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेफ मोड में ओपन कर लेना है। सेफ मोड में ओपन करने के लिए यहाँ से आप ध्यान से देख लीजिएगा आपके केस में कौन सा नंबर पे इनेबल सेफ मोड लिखा हुआ आ रहा है, उस चीज को आप ध्यान से देख लीजिएगा। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे फोर नंबर पे आ रहा है इनेबल सेफ मोड, हो सकता है आपके केस में ये टू नंबर पे आ जाए या सिक्स नंबर पे आ जाए, कहीं भी, भी आ जाए। तो इस चीज का आप ध्यान से देख लीजिएगा आपके केस में कौन सा नंबर पे इनेबल सेफ मोड लिखा हुआ आ रहा है, उसके हिसाब से आपको एफ फोर दबाना है। जैसे मेरे केस में फोर नंबर पे है तो एफ फोर दबाऊंगा, यदि आपके केस में टू नंबर पे होगा तो एफ टू दबाना है। जो नंबर होगा वो बटन आपको प्रेस करना है। तो यहाँ पे इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे बटन प्रेस कर देना है। जैसे मेरे केस में यहाँ पे फोर नंबर पे है तो मैं क्या कर रहा हूँ, एफ फोर दबा रहा हूँ। एफ फोर प्रेस करते हैं ऑटोमेटिक ये सेफ मोड में स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। इस तरह से यह सेफ मोड में स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिवाइस मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिस्प्ले एडेप्टर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसके नीचे जो भी डिस्प्ले एडेप्टर होगा, जो भी ड्राइवर होगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल डिवाइस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक ये अनइंस्टॉल हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे आपको दिख जाएगा मॉनिटर, इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। इसके नीचे भी आपको ड्राइवर दिखेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा। जो भी आपके केस में यहाँ पे ड्राइवर दिखता है इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे भी दिख जाएगा अनइंस्टॉल डिवाइस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक यहाँ से भी ये अनइंस्टॉल हो जाएगा। अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको फिर से ड्राइवर डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, ना इंस्टॉल करने की जरूरी है। जब आप इसको दोबारा रीस्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये इंस्टॉल हो जाएगा, ऑटोमेटिक ये अपडेट हो जाएगा। आपको मैनुअल कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आपको क्या करना है, नॉर्मल यहाँ से आपको सिस्टम स्टार्ट कर देना है। यहाँ से आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद ऑटोमेटिक इस तरह से ये रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ऑटोमेटिक इस तरह से ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी ऑटोमेटिक ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा। और जो स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा था, ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम आ रहा था, यानी तो स्टार्टिंग से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। मान लीजिए अभी भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या करना है, दोबारा आपको ग्राफिक ड्राइवर अनइंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद चेक कर लीजिएगा आपके केस में ये जो प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। यदि ग्राफिक ड्राइवर अनइंस्टॉल करने के बाद आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है तो आपको क्या करना है, आपको अपने ग्राफिक कार्ड के हिसाब से जो भी लेटेस्ट ड्राइवर है उसको आपको डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल करना है। लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, क्लीन ड्राइवर अनइंस्टॉल करना पड़ेगा और फिर से उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ग्राफिक ड्राइवर प्रॉपर तरीके से कैसे क्लीन अनइंस्टॉल करते हैं उसका वीडियो मैं पहले बना के रखा हूँ, उसका लिंक आपको आई बटन पे दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख के आप क्लीन ड्राइवर अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और उसके बाद दोबारा आप ड्राइवर इंस्टॉल करके चेक कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। यदि स्टार्ट होता है तो ठीक है, यदि स्टार्ट नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फिर से एडवांस मोड पे आना है। एडवांस मोड में आने के बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा सिस्टम रिस्टोर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके केस में जो भी रिस्टोर पॉइंट क्रिएट होगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यदि आपके केस में यहाँ पे रिस्टोर पॉइंट क्रिएट नहीं हुआ होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे शो मोर ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई एक रिस्टोर पॉइंट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको रिस्टोर कर लेना है। रिस्टोर होने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल अपडेट, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेगा। अब आप यहाँ पे क्वालिटी अपडेट देखिएगा तो यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो लेटेस्ट फीचर अपडेट यहाँ से आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो लेकिन मैं आपको बोलूँगा क्वालिटी अपडेट वाला जो भी होगा इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में यहाँ पे आता है तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करके क्वालिटी अपडेट अनइंस्टॉल कर लेना है। अनइंस्टॉल होने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करके या नहीं तो पीसी को रीस्टार्ट करके चेक कर सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्रबल शूट पे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है एस एफ सी, इसके बाद स्पेस देना है, इसके बाद आपको बैक स्लैश देना है, इसके बाद स्कैन नाउ इस तरह से टाइप कीजिएगा, यानी S F C space back slash scan now. इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड यहाँ पे रन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने तक आपको वेट करना है।
कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आके ये कमांड रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना है सी एच के डी एस के, इस तरह से टैप कीजिएगा, यानी check disk C H K D S K space, इसके बाद बैक स्लैश एफ स्पेस दीजिएगा, इसके बाद सी कॉलन इस तरह से टैप कर दीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना, इंटर करते हैं ये कमांड इस तरह से रन हो जाएगा। रन होने के बाद यहाँ पे आके ये कमांड कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है, यहाँ से इसको क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद यहाँ पे आप आ जाएंगे। अब आप क्या कीजिएगा, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू विंडो 11 लिखा होगा तो यहाँ पे क्लिक करके अब आप चेक कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब मान लीजिए रीस्टार्ट होने के बाद फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सी एडवांस रिपेयर ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्रबल शूट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा रीसेट this PC, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख जाएगा, कीप my file यानी तो रिमूव एवरीथिंग। रिमूव एवरीथिंग पे क्लिक करने से सारा कुछ डिलीट हो जाएगा। यदि कीप my file के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके केस में सी ड्राइव के अंदर या डाउनलोड फोल्डर के अंदर या माई डॉक्यूमेंट के अंदर या डेस्कटॉप के ऊपर जो भी फाइल होगा उसको कुछ नहीं करेगा, एज it रहेगा, लेकिन जो भी ऐप या सॉफ्टवेयर होगा उसको अनइंस्टॉल कर देगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कीप my file के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेगा, एक क्लाउड डाउनलोड एक लोकल री इंस्टॉल। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लोकल री इंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रीसेट होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे क्या क्या चेंजेस हो जाएगा। यहाँ पे आपका फाइल यहाँ पे वैसे ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो भी विंडो का ऐप होगा वो सारा री इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद जो भी प्रोग्राम फाइल का होगा वो सारा रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रीसेट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रीसेट होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको वेट करना है।
कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप देखेंगे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी विंडो स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.